So guys welcome back to our YouTube channel. So guys, जैसे कि मैंने कल एक पोल डाला जिसमें मैंने ये पूछा था कि do you want the expected syllabus of JKSSB stock assistant. तो मैक्सिमम जो बच्चों के कमेंट थे कि यस सर, हम देखना चाहते हैं कि किस तरह का वो सिलेबस है। तो आज मैं आपके सामने stock assistant का एक Expected Syllabus लेके आया हूँ। आप इसमें पूरी उम्मीद नहीं कर सकते कि क्या सर एक्चुअल में यही सिलेबस होगा, शायद हंड्रेड परसेंट यही सिलेबस हो सकता है, क्योंकि आज तक जो भी एग्ज़ाम हुआ है आपका टेंथ बेस पे, जब से आपको पता है क्लास फोर से लेके JKSSB क्लास फोर से लेके कोई भी एग्ज़ाम हो रहा है, उनका जो सिलेबस है वो हमें बता दिया गया। ठीक है, जो JKSSB क्लास फोर्थ का सिलेबस था वो कुछ अलग था, और जो उसके बाद क्लास फोर्थ का डिपोट असिस्टेंट का और भी अगर फील्ड असिस्टेंट की बात करूं तो उनका जो सिलेबस था वो कुछ अलग था। आज मैं आपके सामने वही सिलेबस आपके साथ शेयर करूंगा, तो एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि क्या पता वही सिलेबस JKSSB वही मेंशन कर देगी, stock assistant के लिए भी वही सिलेबस होगा। तो गाइस मैं आपको इतना बता सकता हूँ कि मैथ और रीजनिंग तो आपकी डेफिनेटली होनी तो है, ठीक है, ऊपर से आपकी जीके भी तो होनी है। ये तीन आप, मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ, ये तीन कंपोनेंट आपके होने हैं। और साइंस का मैं कुछ कह नहीं सकता, क्या पता अगर इसमें पूछा गया है कि Matric with Science सब्जेक्ट, तो मैं आपको बता दूं कि क्या पता साइंस में कुछ सब्जेक्ट की ऐसी चेंजेस लाई जाए, वहाँ पे कुछ नए नए सब्जेक्ट, सॉरी नए नए टॉपिक्स इंक्लूड किए जाएँ, तो ये अभी कह कुछ हम कह नहीं सकते सिलेबस के बारे में, बट हम आपको सिलेबस एक्सपेक्ट ज़रूर करवाएंगे कि इसका सिलेबस क्या है, क्या हो सकता है। तो चैनल पे जो न्यू है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, इसी तरह की इंपॉर्टेंट वीडियो आपको मिलती रहेंगी। तो जैसे ही गाइस इसका सिलेबस ऑफिशियली JKSSB अनाउंस करती है तो हम आपके लिए लेके आएंगे। तो एक्सपेक्टेड देख सकते हैं कि मैं आपको और भी कुछ चीज़ें दिखाना चाहूँगा और भी बातें बताऊँगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। अगर आपने stock assistant का फॉर्म फिल किया, अगर नहीं किया तो आप इस वीडियो को स्किप कर सकते हो, क्योंकि ये आपके किसी भी काम की वीडियो नहीं है। ठीक है, तो चलिए गाइस करते हैं इसको स्टार्ट। और different different social media platform join करने के लिए पर्सनली बात कर सकते हो आप instagram, facebook पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। तो गाइस आप अपनी स्क्रीन पर जो देख रहे हैं ये Matric वेस्ट का सिलेबस है। आप देख सकते हो कौन कौन सी पोस्ट का ये सिलेबस है जो JKSSB ने, मैं बता दूं नोटिफिकेशन नंबर थ्री ट्वेंटी ट्वेंटी का जो सिलेबस था इनका, माइग्रेंट्स की जो पोस्ट थी उनका सिलेबस की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। वो जो उनको सिलेबस दिया था उनको उन्होंने Matric लेवल की पोस्ट के लिए डिपोट असिस्टेंट था जिसमें फूड फूड सिविल सप्लाई से कंज्यूमर अफेयर्स डिपार्टमेंट के अंदर था। क्लास फोर्थ का जो था सिलेबस था रेवेन्यू डिपार्टमेंट के अंदर, वो जो सिलेबस था वही यहाँ पे सिलेबस है। तो क्या पता JKSSB, क्योंकि ये Matric लेवल पे है, तो क्या पता JKSSB आपको यही सिलेबस दे दे।
मैं आपको टेन प्लस टू वाला भी दिखाऊंगा। बच्चे कुछ मैंने देखा कुछ यूट्यूब चैनल पे टेन प्लस टू वाला असिस्टेंट कंपाइलर वाला सिलेबस बच्चों को दिखाया जा रहा है और उनको बताया जा रहा है कि यही आपका सिलेबस है, ठीक है। बट मैं आपको कुछ अलग से भी दिखाऊंगा, जो टेन प्लस टू का है विद साइंस सब्जेक्ट के साथ जो है वो सिलेबस भी दिखाऊंगा, आप टेंशन ना करें। पहले आप इस सिलेबस को देखें तो जहाँ तक मुझे लग रहा है कि मैक्सिमम जो चांसेस हैं, क्या पता Jkssb आपको यही सिलेबस दे दे कि यही आपका सिलेबस है। कुछ माइनर चेंजेस हो सकती हैं सिलेबस में, ज़्यादा चेंजेस नहीं होंगी, बट आप देख सकते हो यहाँ पे बेसिक इंग्लिश है, ठीक है। बेसिक इंग्लिश ये पूरी मैं आपको बता दूँ JKSSB class fourth की इंग्लिश है जो हमने उस टाइम करवाई थी बच्चों को, ठीक है। ट्वेंटी मार्क्स की आई थी, तो आप देख सकते हो इसको। Articles, synonym, antonym, prepositions, verbs, reading comprehension, determiner, spelling, sentence, पूरी बेसिक इंग्लिश है गाइस, ट्वेंटी मार्क्स की है। अगर आपने अच्छे से इसकी प्रिपरेशन कर ली तो आप इसके लिए इसको क्वालिफाई कर सकते हो एग्जाम को। उसके बाद आती है आपकी जर्नल अवेयरनेस। जर्नल अवेयरनेस की बात करूं, करंट इवेंट्स जो कि जो आपके करंट करंट अफेयर्स हैं, जैसे हम सीरीज़ लेके चल रहे हैं national importance, events of national importance, यहाँ पे सिर्फ नेशनल इंपॉर्टेंट यानी कि आपको सिर्फ इंडिया के करंट अफेयर पढ़ने हैं, ना कि आपको कोई वो उनके वर्ल्ड के यानी कि इंटरनेशनल लेवल के आपको नहीं पढ़ने हैं, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ आपको नेशनल लेवल के करंट अफेयर पढ़ने होते हैं। उसके बाद अगर मैं बात करूँ history, economy, culture and geography of India, देखिए अगर ये सिलेबस आएगा उस टाइम, मैं आपको बताता हूँ कि डेली के हम तीन लेक्चर अपलोड करेंगे, तीन लेक्चर अपलोड करेंगे जिसमें हम ये सारा सिलेबस डेली कवर करेंगे, हर एक एक कंपोनेंट को उठा के चलेंगे और इतने अच्छे से पढ़ाएंगे कि इतना क्लास फोर्थ के टाइम पे भी हमने नहीं पढ़ाया था, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं जो हिस्ट्री ऑफ इंडिया है ये लगभग लगभग आपको पूरी पढ़नी है, इसको डिटेल में पढ़ाएंगे आपको। बोरिंग है हिस्ट्री बट आपको डिटेल में पढ़ाई जाएगी। इकॉनमी क्या है इंडिया की, इंडिया इकॉनमी क्या है, इंडिया में इकॉनमी बहुत लेंथी है, इसमें आपको अनएम्प्लॉयमेंट पढ़ना पड़ता है, पॉवर्टी पढ़ना पड़ता है, ये चीज़ें पढ़नी पड़ती हैं। बाकी कल्चर भी थोड़ा डीप है, ज्योग्राफी भी इंडिया की जो है वो भी थोड़ी डीप है, ठीक है। ये सारे कंसेप्ट आपके डीप हैं। तो उसके बाद हॉनर्स एंड अवार्ड्स, कौन कौन से अवार्ड का कौन कौन था इसका विजेता था, किस किस ने ये रिसीव्ड किए थे award. The world of sports, the world of sports यानी कि जो डिफरेंट डिफरेंट स्पोर्ट्स हैं उनके बारे में पढ़ना है। उसके बाद पॉपुलर पर्सनैलिटीज़, जैसे कि आपकी पॉपुलर पर्सनैलिटी आपको सिर्फ इंडिया की ही पढ़नी है यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि पूरा सिलेबस आपको इंडिया के बारे में बोल रहा है तो आपको इंडिया की ही पढ़नी है।
पॉपुलर पर्सनैलिटी आप जे एन के भी, जे एन के की उसी इंडिया में ही आएंगी अब, क्योंकि अब यूटी बन गई है हमारी, स्पेशल स्टेट्स तो है नहीं जो कि आपको स्पेशल लोकल करनी पड़ेंगी। तो पॉपुलर पर्सनैलिटी आपको इंडिया की पढ़नी है अगर ऐसा सिलेबस आता है। ज्योग्राफिकल डिस्कवरीज क्या हुई हैं इंडिया में वो पढ़नी है। प्रिंसिपल लैंग्वेज क्या है इंडिया की, कैपिटल और करेंसी ऑफ कंट्रीज़ की, कैपिटल क्या है, करेंसी क्या है इंडिया की। सबसे पहले अपने अपने एशिया की जो है, एशिया में जितनी भी कंट्रीज़ हैं फोर्टी थ्री, फोर्टी टू जितनी भी हैं, उनकी सारी की सारी करेंसी, करेंसी पढ़नी है और उनकी कैपिटल्स क्या क्या है, ठीक है। गाइस अगर ज्योग्राफी की बात आएगी, मैं आपको पूरी ज्योग्राफी विद मैप के साथ करवाऊंगा। उसके बाद history, geography, culture and economy of UT of J and K, मैं आपको बता दूं ये सारे के सारे टॉपिक हमने करवा दिए हैं, ठीक है। जे एंड के के रिलेटेड देख सकते हो जे एंड के के आपको कितने से टॉपिक हैं। बाकी ये भी आपकी सेक्शन ट्वेंटी मार्क्स की है। गाइस अगर ये सिलेबस आपका आउट हो जाता है ना स्टॉक असिस्टेंट का, मैं आपको बताऊंगा कि हम फ्री सेक्शनल प्रोवाइड करेंगे आपको, ठीक है, फ्री सेक्शनल प्रोवाइड करेंगे जो कि आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे, ठीक है। क्योंकि ये टेंथ लेवल का एग्जाम है, तो हमने जब Jkssb की तैयारी करवाई थी बच्चों को काफ़ी हेल्प मिली थी हमारे जो सेक्शनल टेस्ट थे, ठीक है। ये मैथ देख सकते हो, percentage, average time work, distance, ratio, proportion, problem of change, probability, LCM, HCF, mensuration, ये बिल्कुल बेसिक से टॉपिक्स हैं। अगर मैं बात करूँ कि हमारी ये प्लेलिस्ट में आज भी मौजूद हैं क्लास फोर्थ की, बट आपको उनको नहीं देखना है, ठीक है, आप उनको मत देखो, देखो पर बेसिक है, देख सकते हो, प्रैक्टिस के लिए बहुत अच्छे क्वेश्चन है वो भी, ऐसी बात नहीं है, देख सकते हो। बट हम जब नया बैच स्टार्ट करेंगे, अगर यही सिलेबस Jkssb हमें देती है तो हम फिर से नया बैच स्टार्ट करेंगे जिसमें हम ये फिर से पढ़ेंगे। फिर आप देख सकते हो बेसिक साइंस, बेसिक साइंस का नॉलेज होना चाहिए, सोर्स ऑफ एनर्जी होनी, convention and non conventional source of energy, health, hygiene and sanitation, environment and pollution क्या होती है, nutrition, respiration, excretion extra, communicable non communicable diseases, ecosystem क्या होता है, ओजोन लेयर के इंपॉर्टेंस। अब आपको मैं बता दूं यहाँ पे सिर्फ आपको सिर्फ एक ही टॉपिक है जो है आपका केमिस्ट्री का, ठीक है, बाकी आपके सारे बायो के टॉपिक है, ठीक है, ये जो साइंस है। बाकी आप इसके अगर आप फर्स्ट टाइम आपने फॉर्म फिल किया है, कोई पहले इससे पहले अगर आप क्वालिफाई टेंथ अभी हुए हो, आपकी एज अभी हुई है, आपने फर्स्ट टाइम फॉर्म फिल किया है, तो आप एक बुक ले सकते हो मार्केट से इसी के सिलेबस के बेस पे। जब ये सिलेबस आउट होगा, बुक आएगी, तो पूरा डिपेंड नहीं रहना है बुक पे, हम ये करेंगे वो करेंगे, क्योंकि आपको डिटेल में पढ़ना है और सिलेक्शन भी उसी हिसाब से होगी, क्योंकि वैकेंसी इसमें हंड्रेड प्लस हैं और हर बच्चा इसमें तैयारी करेगा।
उसके बाद मैं आपको बता दूं बेसिक रीजनिंग है, ये बिल्कुल हलवा रीजनिंग मैं आपको बता दूं, जो हमने रीजनिंग करवाई थी बहुत अच्छे से करवाई थी, वो बच्चों ने ट्वेंटी में से एटीन स्कोर भी किया, ठीक है। Jkssb क्लास फोर्थ का एग्जाम आपने देखा होगा कितना डिफिकल्ट होगा, ये भी उतना ही डिफिकल्ट होगा, मैं आपको बता देता हूँ। जी हाँ, ये भी उतना ही डिफिकल्ट होगा, शायद उससे ज़्यादा डिफिकल्ट हो, क्योंकि इसमें ग्रेजुएशन वाले भी फॉर्म भर चुके हैं, ठीक है। बाकी एनालॉजीज दे सकते हो, एनालॉजी की आज भी हमारी वीडियोस पड़ी हैं। रिलेशन, ब्लड रिलेशन है, फिगर आउट वन आउट है, डायरेक्ट सेंस है, figure series, completion, Venn diagram, number series, coding decoding, ये सारा का सारा सिलेबस आपका टेंथ बेस की जो पोस्ट होती है उनका है। अब मैं आपको बताता हूँ कुछ और सिलेबस जो कि हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं, क्या पता एग्जाम में ये भी आ सकता है आपको। उसके बाद है यहाँ पे देख सकते हो, ये जो सिलेबस रिटर्न सिलेबस है ये सारा टेन प्लस टू की पोस्ट के लिए है, विद साइंस उनके होना चाहिए। तो आप ये मान ही नहीं सकते हो कि ये सिलेबस आपको टेंथ के बेस पे आ जाएगा, ठीक है। अगर आपको साइंस बोला है तो देख सकते हो उनकी टेंथ और ट्वेल्थ वालों की साइंस है, इलेवेंथ और ट्वेल्थ की अगर, क्योंकि ये टेन प्लस टू की क्वालिफिकेशन इन्होंने रखी है, तो वहाँ पे आप देख सकते हो कितना इन्होंने साइंस का झंझट डाला है यहाँ पे, ठीक है। ये थोड़ा डिफिकल्ट सिलेबस है। देखिए पोस्ट अगर टेंथ के बेस्ड पे है आपकी stock assistant matric with science, तो सिलेबस की जो मैं आपको बता दूं साइंस में कुछ चेंजेस आ सकती हैं, मगर बाकी जो चेंजेस हैं वो आपकी एज इट सेम रह सकती हैं, ठीक है गाइस, क्योंकि शायद जीके में कुछ चेंजेस आ जाए और साइंस में कुछ चेंजेस आ सकती हैं। बाकी रीजनिंग, मैथ, इंग्लिश आपकी एज इट सेम रहने वाली है, ठीक है। तो ये मत सोचें कि हम बैच स्टार्ट करवा रहे हैं, हम बैच स्टार्ट नहीं करवा रहे हैं। जब तक स्टॉक असिस्टेंट का सिलेबस आउट नहीं होगा तब तक हम इसका बैच स्टार्ट नहीं करवाएंगे, ठीक है गाइस। मेरा मेन मकसद यही था वीडियो लाने का, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि एक्सपेक्टेड सिलेबस क्या हो सकता है, क्योंकि आज तक जो भी टेंथ बेस पे जो इनकी जो भी पोस्ट हुई है उन, उन उसमें उन्होंने सिर्फ यही जो सिलेबस है वही बताया है जो मैंने आपके साथ शेयर किया, ठीक है गाइस। तो ये बाकी आप देख सकते हो, अगर बाय द वे यही सिलेबस आउट होता है गाइस, तो डेली के हम तीन लेक्चर रखेंगे, ठीक है। मॉर्निंग में साइंस रख देंगे, ठीक है। मॉर्निंग दस बजे आपको दस बजे आपको current affair, daily current affair की जो अपडेट होगी वो, दोपहर को बारह से एक बजे के बीच में हम आपको मैथ पढ़ाएंगे, शाम को चार या पाँच बजे के बीच में हम आपको रीजनिंग पढ़ा देंगे। तीन यानी कि तीन आप देख सकते हो, तीन से चार कंपोनेंट हम आपके डेली के कवर अप करेंगे, ठीक है। एक कंपोनेंट होगा उसको हम अल्टरनेट रख लेंगे, जीके डेली बेसिस पे होगी, ठीक है, रीजनिंग भी सारा कुछ डेली बेसिस पे होगा। बाकी आप हम हमारे अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इसका बहुत ही धमाकेदार बैच स्टार्ट होने वाला है अगर इसका सिलेबस यही रहता है या फिर कोई और भी आता है, ठीक है। क्योंकि दो पोस्ट आने वाली हैं, दो का सिलेबस आएगा, एक तो फॉरेस्ट गार्ड का आएगा दूसरा आएगा आपका stock assistant का, ठीक है, stock assistant का। तो इनका जब भी सिलेबस आउट होता है तो यहाँ पे कोचिंग आपको फ्री अवेलेबल होगी और फ्री सेक्शनल मॉक मिलेंगे आपको, ठीक है। जैसे मैथमेटिक्स का होगा, रीजनिंग का होगा, कोई भी होगा आपका, ठीक है। तो रखते हैं इस वीडियो को यहीं तक फिर, क्योंकि मैंने देखा क्योंकि कुछ यूट्यूब चैनल पे क्या हो रहा है कि सिलेबस को असिस्टेंट कंपाइलर वाला जो सिलेबस है, मैं आपको बता दूँ ये सिलेबस बताया जा रहा है, जो कि इन पोस्ट के लिए मैं आपको भी बता देता हूँ। ये देखिए असिस्टेंट कंपाइलर का ये सिलेबस बताया जा रहा है कि stock assistant का ये सिलेबस होगा। अब यहाँ पे देख सकते हो मैथमेटिक्स, ये टेंथ वाले बच्चों ने अभी तक पढ़े भी नहीं होंगे, क्योंकि उन्होंने टेंथ के बच्चों को देख के ये चलना होता है इस चीज़ का। सिविक्स देख सकते हो आप, ज्योग्राफी देख सकते हो कितनी वो डीप है। तो ये सिलेबस बताया जा रहा है। तो मैं आपको यही बता रहा हूँ, सजेस्ट कर रहा हूँ कि सिलेबस अगर आएगा तो यही सिलेबस हो सकता है, अदरवाइज़ कुछ चेंजेस देखने को मिल सकती हैं। तो रखूँगा इस डिस्कशन को मैं यहीं तक। होप सो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, अच्छा लगा लाइक और शेयर ज़रूर कर देना और कमेंट भी ज़रूर करना। बट हम कोचिंग अभी इसकी स्टार्ट नहीं करेंगे, बैच इसका स्टार्ट नहीं कर रहे हैं अभी। बाकी आप अपने से इस चीज़ को स्टार्ट कर सकते हो। क्या मैम अगर आप स्टार्ट करना चाहते हो रीजनिंग की वीडियोस आप स्टार्ट कर सकते हो। रीजनिंग की हमारी पूरी प्लेलिस्ट फुल पड़ी है, वहाँ पे जाओ आपको मिल जाएगी JKSSB class fourth की प्लेलिस्ट, ठीक है। तो रखते हैं इस वीडियो को यहीं तक। Okay guys, bye bye, take care. कुछ भी आप अगर आपसे पूछना चाहते हो, पर्सनली बात करना चाहते हो, आप हमें फेसबुक पे ऐड करके या फिर instagram पे भी मैसेज कर सकते हो, ठीक है। हम आपका वहाँ पे रिप्लाई करेंगे। Facebook Group भी ज्वाइन कर लो, क्योंकि कोई भी वीडियो अपलोड होती है आप उसको ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे उसको वॉच कर सकते हो, कुछ भी अपनी पोस्ट वहाँ पे क्रिएट कर सकते हो, कोई क्वेश्चन वगैरह कुछ भी पूछ सकते हो।